Hello friends, I am Yogita, welcome back to your YouTube channel economics aasaan hai. Guys, आज हम Chapter6 को कंटिन्यू कर रहे हैं, that is Cost. और इससे पहले हम जान चुके हैं TC, TVC, TFC क्या होता है। आज हम जानने वाले हैं Average Cost के बारे में और जानेंगे AC, AFC और AVC क्या होता है। अब Average Cost की जब हम बात करें तो यहाँ से एक वर्ड निकल के आता है एवरेज। एवरेज क्या होता है? एवरेज क्या होता है? सम ऑफ ऑब्जर्वेशन अपॉन पे नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन। एग्जाम्पल के थ्रू इसको समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मैंने थर्टी रुपीज़ की तीन चॉकलेट खरीदी। अब मेरे को पता लगाना है कि पर यूनिट चॉकलेट की कितनी वैल्यू है, एक चॉकलेट का प्राइस कितना है। तो मैं क्या करूंगी, थर्टी डिवाइड बाय थ्री कर दूंगी, मेरे को पता चल जाएगा कि एक चॉकलेट का प्राइस कितना है, टेन रुपीज़ है। तो एवरेज क्या बताता है हमें, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन बताता है कि बराबर बराबर होता तो कितना होता, कि उस थर्टी रुपीज़ को अगर मैं तीन बराबर हिस्सों में बांटूं तो कितना आएगा, टेन रुपीज़ आएगा। तो एवरेज हमें बताता है per unit value. Per unit value क्या आई हमारी, एक यूनिट वैल्यू मतलब एक चॉकलेट की वैल्यू क्या आई, टेन रुपीज़ आई। ठीक है, तो Average Cost की जब हम बात करेंगे तो Average Cost में भी हम पर यूनिट वैल्यू की बात करेंगे, पर यूनिट Cost निकालेंगे। कैसे निकालेंगे वो अभी हम देखते हैं। तो बात करते हैं Average Cost, जिसको हम AC भी बोलते हैं, AC और ATC भी बोलते हैं। AC का मतलब Average Cost एंड ATC का मतलब Average Total Cost. ठीक है, दोनों हम इसको बोल देते हैं। Then AC की बात करूं मतलब ATC Average Total Cost कितनी आई, वो क्या होगा हमारा सम होगा AFC plus AVC, average fixed cost और Average variable cost का। कैसे, जैसे TC हमारा क्या था, सम था TFC plus TVC का, ऐसे ही सेम क्या है, AC हमारा सम है, टोटल है किसका, AFC plus AVC का। अब टेबल के थ्रू हम इसको समझते हैं कि किस तरीके से AFC, AC और AF, AVC हम फाइंड आउट करेंगे। ठीक है, then बात करें आउटपुट। आउटपुट क्या हो रहा है हमारा, zero one two three four five increase होता जा रहा है। अब TFC की जब हम बात करते हैं तो हमें पता है भाई TFC क्या रहती है, कांस्टेंट रहती है, उसे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आउटपुट जो है वो इंक्रीज हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है या फिर जीरो ही क्यों ना है। TFC क्या रहेगी भाई, कांस्टेंट रहेगी। तो यहाँ पर TFC क्या है मेरी ट्वेल्व है, तो ट्वेल्व की ट्वेल्व कांस्टेंट ही रहेगी हर लेवल ऑफ आउटपुट पर, चाहे आउटपुट जीरो हो चाहे फाइव क्यों ना हो। ठीक है, तो TFC क्या रहेगी भाई, कांस्टेंट रहेगी, ये हमें पता है। अब मेरे को फाइंड आउट करना है क्या, average fixed cost per unit fixed cost निकालनी है। कैसे निकालूंगी, TFC अपॉन में क्वांटिटी, TFC को डिवाइड कर दूंगी आउटपुट के यूनिट से, तो मेरे पास एवरेज निकल के आ जाएगा। जैसे हमने चॉकलेट के केस में करा कि टोटल अमाउंट को डिवाइड कर दिया मैंने नंबर ऑफ चॉकलेट से, तो मेरे पास एक चॉकलेट का प्राइस निकल के आता। तो यहाँ पर सेम क्या करूंगी मैं, जो टोटल फिक्स्ड Cost है उसको नंबर ऑफ आउटपुट के यूनिट से डिवाइड कर दूंगी, तो मेरे पास एवरेज निकल के आ जाएगा कि पर यूनिट कितनी Cost आई है। ठीक है, अब बात करते हैं भाई ट्वेल्व डिवाइडेड जीरो नॉट डिफाइन है तो नॉट डिफाइन हो गया। ठीक है, ट्वेल्व डिवाइडेड वन ट्वेल्व आ जाएगा, ट्वेल्व डिवाइडेड टू सिक्स आ जाएगा, ट्वेल्व डिवाइडेड थ्री फोर आ जाएगा, ट्वेल्व डिवाइडेड बाय फोर थ्री आ जाएगा, ट्वेल्व डिवाइडेड बाय फाइव 2.40 आ जाएगा। अब बात करें AFC, AFC क्या कर रही है भाई, 12 6 4 3 2.40, तो क्या कर रही है, डिक्रीज करती जा रही है। AFC क्या करेगी, डिक्रीज करती जाएगी जैसे लेवल ऑफ आउटपुट इंक्रीज करता जाएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि टीएफसी कांस्टेंट रहती है ना, टीएफसी कांस्टेंट रहेगी तो AFC क्या करेगी, हमारी डिक्रीज करती जाएगी, ठीक है। AFC क्या करेगी, हमारी डिक्रीज करती जाएगी। AFC जो है पर यूनिट फिक्स्ड Cost कैसे बताती है वो हम एक बार देख लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल कि 3 आउटपुट लेवल पर टोटल फिक्स्ड Cost 12 है, बेसिकली वो तो सेम ही रहती है, कांस्टेंट है, एंड Average fixed Cost क्या है, 4 आई है। मतलब कि जब 12 टोटल फिक्स्ड Cost है और 3 यूनिट का प्रोडक्शन हो रहा है तो पर यूनिट कितनी फिक्स्ड Cost आ रही है मेरी, 4 रुपीज आ रही है, ठीक है। Cost को हम रुपीज में मेजर कर रहे हैं तो पर यूनिट Cost बता देता है मेरे को बस कितनी आ रही है कि टोटल तो 12 आ रही है बट पर यूनिट कितनी आ रही है, 4 आ रही है, ठीक है। तो इसी तरीके से AFC हमने निकाल ली कि पर यूनिट फिक्स्ड Cost कितनी आ रही है प्रोडक्शन पर, वो हमने निकाल लिया। देन बात करें भाई टीवीसी। टीवीसी का हमें पता है कि भाई स्टार्टिंग में क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं डिमिनिशिंग रेट से, देन इंक्रीज करते हैं इंक्रीजिंग रेट से, because of law of variable proportion ऐसा होता है। तो टीवीसी की बात करूँ तो 0 6 10 15 24 35 क्या कर रही है, पहले तो इंक्रीज कर रही है डिमिनिशिंग रेट से, रेट डिमिनिशिंग है, देन इंक्रीज कर रही है इंक्रीजिंग रेट से, रेट इंक्रीजिंग है। अब क्यों होता है, क्योंकि लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन की वजह से होता है कि पहले प्रोडक्शन क्या करता है, इंक्रीज करता है इंक्रीजिंग रेट से, देन प्रोडक्शन क्या करता है, इंक्रीज करता है डिमिनिशिंग रेट से, ठीक है। अब Average variable cost मेरे को निकालनी है, तो Average variable cost कैसे निकालेंगे भाई, टीवीसी को डिवाइड कर दूंगी आउटपुट के यूनिट से क्वांटिटी से, ठीक है। अब बात करें भाई टीवीसी क्या है, जीरो है, जीरो आउटपुट लेवल पर, ये हमें पता ही है भाई टीवीसी क्या हो जाती है, जीरो होती है जीरो आउटपुट लेवल पर। क्यों? क्योंकि जीरो आउटपुट लेवल पर क्या है, प्रोडक्शन हो ही नहीं रहा, ना मेरे को लेबर की वेजेस देनी, ना रॉ मटेरियल की पेमेंट देनी, तो टीवीसी क्या होती है, जीरो होती है। अब बात करें भाई AVC निकालेंगे तो जीरो डिवाइडेड जीरो क्या आ जाएगा, डैश नॉट डिफाइन आ जाएगा। देन सिक्स डिवाइडेड वन सिक्स आ जाएगा, टेन डिवाइडेड टू फाइव आ जाएगा, फिफ्टीन डिवाइडेड थ्री फाइव आ जाएगा, ट्वेंटी फोर डिवाइडेड फोर सिक्स आ जाएगा, थर्टी फाइव डिवाइडेड बाय फाइव सेवन आ जाएगा। कैसे AVC जो है पर यूनिट वेरिएबल Cost बता रहा है ये एक बार देख लेते हैं कैसे बता रहा है। फॉर एग्जाम्पल कि 4 आउटपुट लेवल पर 24 तो मेरी टोटल वेरिएबल Cost है, बट पर यूनिट कितनी Cost आ रही है, 6 आ रही है। 4 जब यूनिट का प्रोडक्शन हो रहा है तो एक यूनिट पर कितनी वेरिएबल Cost आ रही है, 6 रुपए आ रही है। तो पर यूनिट हमें बताती है average variable cost. Average basically per unit value हमें बताता है। तो हमने फाइंड आउट कर दिया कि पर यूनिट वैल्यू कितनी आ रही है। अब बात करें AVC, AVC क्या करती है, 6 से 5 डिक्रीज हो रही है, देन 5 5 कांस्टेंट है, देन 5 से 6, 6 से 7 इंक्रीज कर रही है। तो AVC क्या करती है, स्टार्टिंग में डिक्रीज करती है, मिनिमम पर आ जाती है, मतलब कांस्टेंट हो जाती है, देन इंक्रीज करती है। क्यों कर रही है ये भी because of law of variable proportion करती है, ठीक है। अब बात करें टीसी की, टीसी क्या होता है भाई, सम होता है किसका, टीएफसी प्लस टीवीसी का। तो निकाल लेते हैं टीसी को, 12 plus 0 12 plus 6 18, 12 plus 10 22, 12 plus 15 27, 12 plus 24 36, 12 plus 35 47, ठीक है। अब टीसी क्या करती है, टीसी भी हमारी क्या करती है, स्टार्टिंग में इंक्रीज करती है डिमिनिशिंग रेट से, देन इंक्रीज करती है इंक्रीजिंग रेट से बिकॉज ऑफ टीवीसी, ठीक है। अब AC जब मैं निकाल रही हूँ AC कैसे निकालूंगी, टीसी अपॉन में क्वांटिटी। एक तो ये मेथड है मेरा निकालने का, टीसी अपॉन में क्वांटिटी कर देती हूँ। टीसी क्या है भाई, twelve, twelve divided zero not define आ जाएगा, एटीन डिवाइडेड वन एटीन आ जाएगा, ट्वेंटी टू डिवाइडेड टू इलेवन आ जाएगा, twenty seven divide by three nine आ जाएगा, thirty six divide by four nine आ जाएगा, forty seven divide by five nine point four zero आ जाएगा, ठीक है। एक तो ये तरीका है AC निकालने का। एक क्या तरीका है, AC क्या है भाई, सम है, टोटल है किसका, AFC प्लस AVC का। तो इस तरीके से भी तो निकाल सकते हैं कि AFC क्या है भाई, यहाँ पर फर्स्ट तो हमारी डैश ही आएगी, नॉट डिफाइन आएगी, then twelve plus six eighteen, six plus five eleven, four plus five nine, three plus six nine and two point four zero plus seven nine point four zero, ठीक है। अब AC की बात करूँ तो AC भी क्या करती है हमारी, पहले तो डिक्रीज करेगी एटीन से इलेवन, देन नाइन नाइन कांस्टेंट हो जाती है, देन इंक्रीज करना स्टार्ट करती है। तो AC भी क्या होती है, AVC की तरह पहले डिक्रीज करेगी, मिनिमम पर आएगी, कांस्टेंट पर आएगी, देन इंक्रीज करना स्टार्ट कर देगी। अब AC कैसे मुझे पर यूनिट टोटल कॉस्ट बताती है वो देख लेते हैं। फॉर एग्जांपल टू यूनिट का प्रोडक्शन हो रहा है, टोटल कॉस्ट ट्वेल्व है, तो Average cost आई इलेवन। मतलब क्या है कि जब दो यूनिट का प्रोडक्शन हो रहा है तो टोटल कॉस्ट जो आ रही है वो ट्वेंटी टू रुपीज आ रही है, बट एक यूनिट पर कितनी कॉस्ट आ रही है, इलेवन आ रही है। एवरेज क्या बताता है, बराबर बराबर होता है तो कितना होता है कि ट्वेंटी टू रुपीज हैं, दो यूनिट का प्रोडक्शन है, दो यूनिट मतलब दो बराबर हिस्सों में बांटना, that is eleven, per unit cost क्या आई, इलेवन आई, ठीक है। अब ये भी क्या होता है हमारा AC पहले डिक्रीज करता है, कांस्टेंट पर जाता है या इंक्रीज करता है। अब इनके बारे में कुछ पॉइंट्स देख लेते हैं। AFC क्या बताता है per unit fixed cost of production बताता है। AFC क्या बताता है, पर यूनिट फिक्स्ड कॉस्ट कितनी आई है प्रोडक्शन पर, ठीक है। AFC क्या करती है हमारी, डिक्रीज करती जाती है। क्यों करती है, क्योंकि टीएफसी कांस्टेंट रहती है, ठीक है। अब बात करें AVC, AVC क्या बताता है हमें, पर यूनिट वेरिएबल कॉस्ट बताता है कि per unit variable cost of production कितनी आ रही है, ठीक है। अब बात करें AVC क्या करती है, पहले डिक्रीज करती है, देन मिनिमम पर जाती है, देन इंक्रीज करती है, इसलिए इसका जो कर्व है वो यू शेप बनता है। अगर हम बात करूँ यू शेप की, तो यू शेप क्या है, पहले डिक्रीज हो रही है, फिर कांस्टेंट पर आ गई, मिनिमम पर आ गई, देन इंक्रीज हो रही है, ठीक है। तो इसलिए कर्व क्या बनता है AVC का, यू शेप बनता है। देन बात करें एटीसी या AC हम जिसको बोलते हैं, पर यूनिट टोटल कॉस्ट बताता है कि टोटल कॉस्ट कितनी आ रही है पर यूनिट पर। यू शेप कर्व होता है ये भी सेम, क्यों, क्योंकि ये भी AVC की तरह पहले डिक्रीज करता है, मिनिमम पर जाता है और इंक्रीज करता है, इसलिए इसका कर्व भी यू शेप बनता है। अब भाई AFC के कर्व की बात करते हैं, पहले हम इसको प्लॉट कर लेते हैं, कैसा कर्व बनेगा हम देखते हैं, ठीक है। तो एक्स एक्सिस पर ले रहे हैं हम आउटपुट के यूनिट्स, वाई एक्सिस पर ले रहे हैं हम AC, AVC, AFC in rupees में, ठीक है। कॉस्ट को मेजर कर रहे हैं इन रुपीज में। अब बात करें AFC की, AFC हमें पता है जीरो आउटपुट लेवल पर क्या है, नॉट डिफाइन है, ठीक है। अब वन आउटपुट लेवल पर कितनी है AFC, ट्वेल्व है, तो प्लॉट कर देते हैं वन आउटपुट लेवल पर AFC क्या है हमारी, ट्वेल्व है, ठीक है। टू आउटपुट लेवल पर कितनी है भाई, सिक्स है, सिक्स है, एंड थ्री आउटपुट लेवल पर कितनी है, फोर है, फोर है, एंड फोर आउटपुट लेवल पर कितनी है भाई, थ्री है, एंड फाइव आउटपुट लेवल पर टू पॉइंट फोर जीरो है। तो AFC, जब मैं इन सारे पॉइंट को मिलाऊंगी तो AFC मेरा क्या आया, डाउनवर्ड स्लोपिंग, डाउनवर्ड स्लोपिंग आया। तो AFC का कर्व क्या होता है भाई, डाउनवर्ड स्लोपिंग होता है। और अगर तुम्हें याद हो जब हमने पढ़ा था प्राइस इलास्टिक डिमांड, जब हमारी इलास्टिक डिमांड क्या होती है, इक्वल टू वन होती है, तो हमारा कर्व जो है वो कुछ इसी शेप का बनता है जिसको हम बोलते हैं क्या, Rectangular hyperbola, Rectangular hyperbola. तो AFC क्या होता है हमारा, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला कर्व होता है। क्यों होता है, क्योंकि area under AFC curve remain same at different points, कि जो एरिया है ना वो अंडर AFC हमेशा सेम रहेगा। क्यों सेम रहेगा, क्योंकि टीएफसी कांस्टेंट रहता है, हमेशा ट्वेल्व ही रहेगा इस केस में अगर मैं बात करूँ। देख लेते हैं एक बार, ठीक है। वन आउटपुट लेवल पर मेरा AFC क्या है भाई, ट्वेल्व है, ठीक है। टू आउटपुट लेवल पर मेरा AFC क्या है भाई, सिक्स है। अब मैं बात करूँ, ये कुछ मेरे रेक्टेंगल बने, ठीक है, ये एक रेक्टेंगल है और ये एक रेक्टेंगल है, तो इस रेक्टेंगल का जो एरिया है ना वो ट्वेल्व ही आएगा। कैसे आएगा, अगर हम बात करूँ, एक यूनिट है ट्वेल्व AFC है, ट्वेल्व इंटू वन करेंगे ट्वेल्व आया, ठीक है। दो यूनिट है, AFC मेरी सिक्स है, तो सिक्स इंटू टू करेंगे ट्वेल्व आएगा। देन बात करूँ भाई थ्री यूनिट पर क्या है मेरी, फोर है AFC, तो ट्वेल्व आएगा। फोर यूनिट पर मेरा AFC क्या है भाई, थ्री है, तो फोर इंटू थ्री ट्वेल्व आएगा। फाइव यूनिट पे मेरा AFC क्या है, टू पॉइंट फोर जीरो है, two point four zero into five क्या आएगा, ट्वेल्व आएगा। तो जो एरिया है ना इन रेक्टेंगल का वो हमेशा ट्वेल्व ही रहेगा, इसलिए जो कर्व की शेप आती है वो डाउनवर्ड स्लोपिंग होती है और रेक्टेंगुलर हाइपरबोला होती है, क्योंकि जो रेक्टेंगल है इनका एरिया जो है वो सेम होता है। बेसिकली एरिया की बात करूँ तो क्या होता है रेक्टेंगल का, एल इंटू बी होता है। तो बेसिकली अगर बात करूँ, अगर मैं इसको एल ले लूँ और इसको बी ले लूँ तो ट्वेल्व इंटू वन ट्वेल्व आया, ठीक है, सिक्स इंटू टू ट्वेल्व आया, फोर इंटू थ्री ट्वेल्व आया, थ्री इंटू फोर ट्वेल्व आया, एंड देन अगर बात करूँ two point four zero into five twelve आएगा। तो टी एफ सी कॉन्स्टेंट होती है, इसलिए एरिया भी क्या रहेगा, कॉन्स्टेंट ही रहेगा, ये तो सिंपल सी बात है, ठीक है। तो इसलिए AFC क्या होता है हमारा, डाउनवर्ड स्लोपिंग और रेक्टेंगल हाइपरबोला होता है, क्योंकि एरिया अंडर डिफरेंट पॉइंट्स क्या रहेगा, रिमेन्स कांस्टेंट रहेगा, सेम ही रहेगा, ठीक है। That is total fixed cost. जो भी हमारा ये एरिया आया वो क्या है, टोटल फिक्स्ड Cost है, जो कि ट्वेल्व कांस्टेंट रहती है। देन बात करें AFC does not touches any axis, AFC never zero. AFC जो है ना तो वाई एक्सिस को टच करेगी ना एक्स एक्सिस को टच करेगी। वाई एक्सिस को टच क्यों नहीं करेगी, क्योंकि हमें पता ही नहीं है भाई, नॉट डिफाइन है, ठीक है। एक्स एक्सिस को टच क्यों नहीं करेगी, क्योंकि टीएफसी कभी जीरो होगी नहीं है, तो AFC की वैल्यू जो है वो जीरो से ज़्यादा ही आएगी। तो AFC क्या करेगी, ना तो वाई एक्सिस को टच करेगी ना एक्स एक्सिस को टच करेगी, बिकॉज AFC कभी भी जीरो होगी ही नहीं, क्योंकि टीएफसी कभी जीरो होगी नहीं, क्योंकि टीएफसी क्या रहती है भाई, कॉन्स्टेंट रहती है, उसमें से कोई चेंज आएगा ही नहीं, ठीक है। तो अब बात करते हैं हम AVC। AVC क्या बताती है, पर यूनिट वेरिएबल Cost बताती है। और AVC क्या होता है, यू शेप कर्व होता है, पहले डिक्रीज करती है, मिनिमम पर जाती है और इंक्रीज करती है। ग्राफ देख लेते हैं। AVC की बात करते हैं तो AVC क्या है भाई, जीरो आउटपुट लेवल पर तो डैश होती है, वन आउटपुट लेवल पर कितनी है AVC मेरी, सिक्स है, टू आउटपुट लेवल पर AVC कितनी है भाई, फाइव है। थ्री आउटपुट लेवल पर अगेन फाइव है, कांस्टेंट हो गई ना। फोर आउटपुट लेवल पर सिक्स है एंड फाइव आउटपुट लेवल पर सेवन है। जब जब इन सारे पॉइंट को मैं ज्वाइन करूंगी तो मेरा AVC आ जाएगा। और ये देखो यू शेप का है, पहले यहाँ तक क्या करा, डिक्रीज करा, देन कांस्टेंट हो गया, देन इंक्रीज करना स्टार्ट कर दिया AVC ने, ठीक है। तो यू शेप हमारा कर्व आता है। और ये अगर मैं बात करूँ यहाँ से यहाँ तक, तो ये क्या है, मेरा कांस्टेंट फेज है कि जब मेरा फाइव फाइव क्या है, AVC कांस्टेंट है, ठीक है। अब बात करते हैं AC। AC क्या करेगा भाई, AVC की तरह ही होता है, यू शेप का ही होता है, क्योंकि पहले डिक्रीज करता है, कांस्टेंट होता है, देन इंक्रीज करता है। तो AC की बात करें भाई, जीरो आउटपुट लेवल पर तो नॉट डिफाइन हो गया। देन बात करें वन आउटपुट लेवल पर कितनी है भाई, एटीन। टू आउटपुट लेवल पर कितनी है, इलेवन। थ्री आउटपुट लेवल पर कितनी है भाई, नाइन। फोर आउटपुट लेवल पर कितनी है, नाइन। फाइव आउटपुट लेवल पर कितनी है भाई, नाइन पॉइंट फोर जीरो, ठीक है। पहले क्या हुई, डिक्रीज हुई, देन कांस्टेंट आ गई, ये जो पॉइंट आया हमारे यहाँ से यहाँ तक कांस्टेंट फेज आया, देन उसके बाद इंक्रीज करना स्टार्ट कर दिया AC ने। तो AC क्या करती है, AVC की तरह ही बिहेव करती है। बेसिकली AC की बात करूँ तो वो तो एडिशन है किसका, AFC प्लस AVC का, तो इसकी जो शेप है वो भी यू शेप आती है। अब बात करते हैं भाई रिश्ता क्या है, अब इन तीनों में रिश्ता क्या है, रिलेशन क्या है। देन बात करते हैं RelationshipBetweenAvCAfc and AC। RelationshipBetweenAVC, AFC और AC की बात करें तो ये तो तुम्हें पॉइंट्स अब आ ही गए हैं समझ में, ये तो तुम लिख ही लोगे कि भाई AVC और AC की शेप यू शेप होती है। AFC क्या होता है, हमारा डाउनवर्ड स्लोपिंग होता है, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला शेप होती है। क्यों? क्योंकि TFC कांस्टेंट रहता है और ये कभी भी किसी भी एक्सिस को टच नहीं करती, क्योंकि AFC कभी भी जीरो नहीं होती, ठीक है। अब इसके अलावा जो पॉइंट्स आते हैं जो रिलेशन बताते हैं, बेसिकली ये तो इंडिविजुअल की बात हो गई, अब इन तीनों में क्या रिलेशन है वो देख लेते हैं। AC always greater than AVC। AC जो है वो हमेशा AVC से ज़्यादा होगी, ये तो सिंपल सी बात है, अंडरस्टूड है, कॉमन सेंस वाली बात है कि भाई AC क्या होता है, टोटल होता है AVC और AFC का, तो AVC से तो ज़्यादा ही वैल्यू आएगी, ठीक है। तो इसलिए क्या होता है, AC जो है वो हमेशा ज़्यादा होता है किससे, AVC से, क्योंकि AC क्या होता है, सम होता है AVC प्लस AFC का। तो अगर ग्राफ पर देखें, AVC मेरा ये है, AC मेरा ये है, तो हमेशा क्या होगा, AC ज़्यादा होगा AVC से, क्योंकि AC क्या है भाई, सम है किसका, AVC और AFC का, ठीक है, इसलिए वो हमेशा ज़्यादा होगी। देन बात करें when AVC reaches its minimum point B at a level of output lower than AC point A। अब क्या होता है कि जब AVC अपना मिनिमम पॉइंट रीच कर लेता है, ये मिनिमम पॉइंट है, ठीक है, जो कि हमारा मिनिमम पॉइंट क्या है, AVC का फाइव है, ठीक है। AVC अपना मिनिमम पॉइंट जो है वो लोअर आउटपुट पर अचीव कर लेता है as compare to AC। AC ने अपना यहाँ पर अचीव करा मिनिमम लेवल जो कि क्या है हमारा नाइन है, ठीक है। ये हम यहाँ से यहाँ तक ले लेते हैं पॉइंट ए, यहाँ से यहाँ तक ले लेते हैं पॉइंट बी, ठीक है। कि बात क्या कर रहा है, क्या कह रहा है ये पॉइंट हमें कि बी पॉइंट पे अगर मैं बात करूँ कि AVC की बात करूँ तो AVC अपना मिनिमम पॉइंट जो है वो पहले अचीव कर लेता है, पहले अचीव कर लेता है एज कंपेयर टू AC के मिनिमम पॉइंट्स से। अगर मैं बात करूँ यहाँ पर हम देखें टेबल में कि AVC ने क्या करा, 2 और थर्ड लेवल ऑफ आउटपुट पर क्या करा, अपना कांस्टेंट मिनिमम पॉइंट अचीव कर लिया। AC की बात करूँ तो AC में क्या हुआ, 3 और 4 लेवल पर क्या हुआ, अपना मिनिमम पॉइंट अचीव कर लिया, ठीक है। तो AVC क्या करता है, पहले अपना मिनिमम पॉइंट या कांस्टेंट पॉइंट अचीव कर लेता है, रीच कर लेता है एज कंपेयर टू AC। AC जो है वो लेट क्यों अपना मिनिमम पॉइंट अचीव करता है, क्यों? क्योंकि बिकॉज ऑफ AFC, क्योंकि सम होता है ना AC तो AFC और AVC का, तो इसलिए उसको टाइम लगता है, वो अभी और भी डिक्रीज होता है फिर जाके वो कांस्टेंट पर आता है। बट AVC जो है वो पहले कांस्टेंट हो जाता है एज कंपेयर टू AC, ठीक है। तो यही पॉइंट कह रहा है कि AVC पहले अपना मिनिमम पॉइंट रीच कर लेता है at lower level of output as compare to AC। AC जो है वो अपना मिनिमम पॉइंट रीच कर रहा है 4 लेवल ऑफ आउटपुट, अगर मैं बात करूँ 3 और 4 के बीच में, एंड AVC जो रीच कर रहा है वो 2 और 3 के बीच में कर रहा है, ठीक है। तो यही पॉइंट कह रहा है। देन बात करें the gap between AC and AVC curves decreases but they never intersect each other because AFC never zero. अब गैप की बात करूं, AC और AVC इन दोनों का गैप अगर तुम देखो तो डिक्रीज होता जा रहा है, बट ये कभी भी आपस में इंटरसेक्ट मतलब आपस में एक दूसरे को काटेंगे नहीं। क्यों नहीं काटेंगे? क्योंकि इनका जो गैप है, गैप क्या है इनका, AFC। अगर हम बात करूं AC क्या है भाई हमारा, AFC प्लस AVC, ठीक है। तो AFC क्या होगा हमारा, AC का गैप होगा। अगर मैं गैप निकालूं तो AC और AVC का गैप क्या होगा, AFC को जब मैं AC में से माइनस कर दूंगी AVC तो AFC निकल के आएगा ना। तो इनका जो गैप है वो क्या करता है, डिक्रीज होता जाता है। डिक्रीज तो हो रहा है मेरा गैप, ठीक है, डिक्रीज तो हो रहा है, बट कभी भी जीरो नहीं होगा। क्यों? क्योंकि TFC कभी जीरो नहीं होगा, क्योंकि TFC तो कांस्टेंट रहता है, तो AFC कभी जीरो नहीं होगा, इसलिए जो AC और AVC का गैप है वो डिक्रीज तो होगा बट कभी मिलेंगे नहीं आपस में। इस तरीके से समझते हैं इसको कि भाई दो आशिक हैं AC और AVC, और इनके बीच में क्या है, AFC नाम की एक दीवार है जो इन दोनों को कभी मिलने नहीं देगी, क्योंकि AFC कभी जीरो होगा नहीं और AC और AVC कभी मीट कर ही नहीं पाएंगे, ठीक है। सो गाइज ये थी कहानी Average cost की। होप बहुत अच्छे से सब कुछ क्लियर हो गया होगा। सो गाइज आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.